नमस्कार बच्चों, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. Finally आपकी पहली Worksheet आ चुकी है, क्योंकि दिल्ली में माहौल कुछ ऐसा है कि अभी आपको स्कूल नहीं बुलाया जा सकता, तो तब तक आप चिल कीजिए, घर पर ही आपका स्कूल चलेगा, यानी कि ऑनलाइन स्टडी चलेगी और Worksheet के द्वारा आपको पढ़ना है। मैं आपके लिए लेके आऊँगा आपकी क्लास की Worksheet, जो ये पहली Worksheet है, जो लिंक थोड़ा देरी से मिला है, लेकिन आगे से ऐसे होगा कि आपकी Worksheet दो दिन पहले ही आपको मिल जाया करेगी। चलिए आज की Worksheet को देखते हैं। ये हमारी Worksheet नंबर एक है। Worksheet नंबर ये हमारी एक रहेगी। सब्जेक्ट की बात की जाए, विषय हमारा Sst सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम भूगोल का पहला चैप्टर वो पढ़ने वाले हैं। आज की दिनांक रहेगी पाँच अप्रैल 2021, क्लास आपकी एट्थ है और हम पढ़ने वाले हैं संसाधनों से परिचय। ओके, सबसे पहली बात आती है संसाधन होता क्या है। कोई भी वस्तु जो हमारे काम आ सकती है, कोई भी वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा कर सकती है, उसे हम बोलते हैं संसाधन। संसाधन कभी आपने देखे? आपके हाथ में जो मोबाइल है ये संसाधन है। आपने जो ये ईयरफोन लगा रखा है ये संसाधन है। आप जिस घर में बैठे हो वो संसाधन है। जिस बेड के ऊपर आप बैठे हो वो संसाधन है। जो चेयर आपको सामने दिखाई दे रही है ना, वो संसाधन है। जो आपके बैग में बुक्स हैं, पेन है, वो संसाधन है। यानी जहां पर भी आप बैठे हो, जो कुछ भी आपको चारों तरफ दिखाई दे रहा है, सारी वस्तुएं काम की है ना, कोई ऐसी नहीं है जो आपको काम नहीं आ रही हो, सब काम की वस्तुएं, वो सभी संसाधन है। यानी संसाधन क्या होते हैं कि वो सभी वस्तुएं जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, वो सभी वस्तुएं जो हमारे काम आ सकते हैं, उन्हें हम कहते हैं संसाधन। तो चलिए देखते हैं, संसाधन की बात करते हैं थोड़ी और। अपने आसपास उपलब्ध संसाधनों की सूची बनाइए और उन्हें निम्न तालिका के अनुसार वर्गीकृत कीजिए। आप कर सकते हो, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि घर में प्रयोग होने वाली सामग्री जैसे ईंट। ओके, ईंट क्या है, घर इसी से बनता है ना, तो ईंट क्या है, ईंट एक संसाधन है। ओके, तो ईंट संसाधन है, किससे बना है, ईंट मिट्टी से बना है। ओके, तो ये भी संसाधन है और मिट्टी भी संसाधन है। तो ऐसे आप एक दो और भी एग्जाम्पल दे सकते हो। जैसे आप अपने आसपास या आप देख लीजिए जो बर्तन है आपकी किचन में, तो बर्तन है वो किससे बने, बर्तन है वो बने हुए हैं या तो स्टील से बने, या कुछ बर्तन है जो लोहे के हो सकते हैं, एल्यूमिनियम के हो सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे बर्तन लिखोगे, यहाँ पे आप लोहा या फिर एल्यूमिनियम लिखोगे। उसके बाद जैसे बेड है, किससे बना है, लकड़ी से बना है। टीवी है, धातु से बना है। ओके, तो ये घर में प्रयोग होने वाली सामग्री है। ऐसे ही रसोई में प्रयोग होने वाली सामग्री को देखें तो यहाँ पे चम्मच दिया गया, स्टील से बना हुआ है। भोजन जो हम खाते हैं जैसे वो किससे प्राप्त है, प्रकृति से प्राप्त है। जैसे चावल हो गया, गेहूं हो गया, दाल हो गए। वस्त्र जो पहनते हैं वो कहाँ से आते हैं, कमीज है आपकी सूती वस्त्र, यानी कि सूत से बने, सूत किससे बनता है? कपास से बनता है। ओके, ईंधन की बात करें, जैसे पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ये किससे प्राप्त है? ये प्राप्त है ईंधन जो प्राप्त है आपके पेट्रोल और डीजल से मिला ना, और ये प्रकृति से प्राप्त है। तो ये ऐसे सूची बना सकते हो कि यानी कि घर में प्रयोग होने वाली वस्तुएं हैं, रसोई में प्रयोग होने वाली वस्तुएं, भोजन है, वस्त्र है, ये दो टाइप के हो सकते हैं। दो टाइप के ना मोटे तौर पे जो हमने पढ़ा। एक तो इनमें से जैसे ईंट है वो मानव निर्मित है, मिट्टी प्रकृति निर्मित है, बेड मानव निर्मित है, हमने बनाया, लकड़ी क्या है, प्रकृति की देन है, ऊपर वाले ने दिया ना। ऐसे ही जो चम्मच है वो क्या है, मानव निर्मित है। स्टील भी मानव निर्मित है, लेकिन स्टील किससे बना, कच्चे लोहे से बना है, तो कच्चा लोहा क्या है, वो प्रकृति की देन है। तो संसाधन है वो दो प्रकार के हो सकते हैं मुख्य तौर पर। कितने प्रकार के हो सकते हैं? दो प्रकार के हो सकते हैं, एक तो मानव निर्मित और एक हो सकते हैं प्राकृतिक संसाधन जो प्रकृति की देन है। मिट्टी, जल, हवा, पेड़ पौधे, हम हम प्राकृतिक संसाधन है, और जो कुछ भी आपको घर में दिखाई दे रहा है वो सभी मानव निर्मित संसाधन है। चलिए हम सेकंड एक्सरसाइज को देखते हैं। वैसे आपकी Worksheet जो आने वाली है वो सभी काफ़ी ईजी आने वाली है। हम पहले भी ये Worksheet डिस्कस कर चुके हैं लास्ट टाइम, वो सेम ही Worksheet आपकी रिपीट हो रही है। दूसरी जो एक्सरसाइज दी गई है कि इन वस्तुओं को दो श्रेणी में विभाजित करना है। हमने जो ऊपर वस्तुएं देखी थी, वह वस्तुएं जिनका कोई आर्थिक मूल्य और वह वस्तुएं जिनका कोई आर्थिक मूल्य नहीं है। भाई ऊपर जो हमने Worksheet में जो इसमें देखे हैं तालिका में, वो सभी वस्तुएं आर्थिक मूल्य है। उसमें से आर्थिक मूल्य नहीं है तो हम उसमें मिट्टी कर सकते हैं। मिट्टी का आर्थिक मूल्य कम आंका जाता है अभी तक, हालांकि आर्थिक मूल्य उसका भी होता है। बाकी सभी को आप यहाँ पर लिखोगे। ओके, मिट्टी है उसको अभी तक इतनी नौबत नहीं आई कि मिट्टी भी आपको पैसे में मिले, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो कैटेगरी में कि एक तो आर्थिक मूल्य यानी कि जो कीमती है और एक जो आपको फ्री में उपलब्ध है। तो यहाँ पर ऊपर के अलावा भी आप एग्जाम्पल दे सकते हो, जैसे कि जल है, वायु है, ये क्या है, संसाधन तो है लेकिन इनका आर्थिक मूल्य उतना नहीं है अभी तक। वैल्यू है उनकी लेकिन आर्थिक मूल्य नहीं है, पैसे में नहीं मिलेगी हवा आपको। उसके बाद बी एक और दिया गया, क्या आपको लगता है कि ये दोनों ही महत्वपूर्ण है? कारण बताइए कि हाँ दोनों ही महत्वपूर्ण है, चाहे जिनका आर्थिक मूल्य या आर्थिक मूल्य नहीं है, दोनों ही महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों ही हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं और दोनों ही हमारे लिए उपयोगी है। ओके, तो यहाँ पे दो पॉइंट आसान से लिखोगे कि दोनों ही हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों ही हमारी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, दोनों ही हमारे लिए उपयोगी है। उसके बाद आगे दिया गया कि समय और तकनीक दो महत्वपूर्ण घटक है जिससे किसी वस्तु को संसाधन के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। समय और तकनीक, एक तो ये कि अगर हमारे पास तकनीक नहीं है तो कोई वस्तु संसाधन नहीं हो सकती। जैसे कोयला था, कोयला जब तक हमने उसका प्रयोग करना नहीं सीखा तब तक क्या था, बस पत्थर का एक टुकड़ा था, काम का ही नहीं था, काम का नहीं था, इसका मतलब वो संसाधन नहीं था। संसाधन बनने के लिए तकनीक की आवश्यकता होती है।
यानी उसका हम उपयोग कर पाए। दूसरे ये होता है समय, यानी तकनीक के आविष्कार में समय भी लगता है, तो इससे कोई भी वस्तु संसाधन बनती है। जैसे एक एग्जाम्पल दिया गया यहाँ पर कि जंगल में उगने वाले किसी भी औषधीय पौधे, औषधीय पौधे की शुरुआत में वो तो एक घास की तरह है, ठीक है, लेकिन उस औषधीय पौधे को वो जो कि घास की तरह लोगों को मालूम नहीं है कि इसका क्या क्या उपयोग हो सकता है। और अभी की अगर बात की जाए कि शायद आज तक उसका कोई वाणिज्यिक मूल्य नहीं रहा होगा क्योंकि वो सिर्फ घास था, लेकिन एक कंपनी ने समय और तकनीक की मदद से क्या किया, दवाई बनाने वाली कंपनी ने उससे दवाई बना डाली और उसे पेटेंट करा लिया। पेटेंट क्या होता है कि उस दवाई को, उस टेक्नोलॉजी को यूज़ करके कोई और अगर दवाई बनाएगा तो वो कंपनी को कुछ परसेंटेज उसको भी देने पड़ेंगे, हमेशा मिलता रहेगा, पूरी लाइफ टाइम उसको मिलेगा। ओके, तो पेटेंट करवा लिया। अब क्या होगी, वो संसाधन होगी, यानी कि जो घास था वो उपयोगी नहीं था, लेकिन जब वो घास था उससे दवाई बना ली गई तो क्या बन गई, संसाधन। तो इसमें समय और तकनीक दो कारकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वैसे भी कोई संसाधन, कोई वस्तु संसाधन तब कहलाती है जब वो उपयोगी हो, पहली चीज़, जब उसको प्रयोग करने के लिए हमारे पास तकनीक उपलब्ध हो और उसका आर्थिक महत्व हो, तब वो संसाधन बन जाती है। तकनीक की बात करें, तकनीक क्या है कि नवीन ज्ञान और कौशल का कौशल का उपयोग कर नई वस्तु का आविष्कार करना, उसे तकनीक कहते हैं। टेक्नोलॉजी बोलते हैं ना, जैसे मोबाइल टेक्नोलॉजी है तो तकनीक है भाई। ओके, अब पेटेंट की बात कर लेते हैं। तो पेटेंट क्या होता है? पेटेंट को अगर देखा जाए तो पेटेंट का अर्थ है कि इसका तात्पर्य किसी विचार या आविष्कार पर एकाधिकार से है। यानी कि पेटेंट करवा लिया आपने, कोई नई खोज की और उसका पेटेंट करवा लिया, तो अब मान लीजिए आपने एक बल्ब बनाया नए तरीके का, उसका पेटेंट करा लिया, तो अगर यूएसए में कोई कंपनी उसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करके बल्ब बनाएगी तो भी आपको पैसे देने पड़ेंगे, आपको पैसे मिलेंगे उसके, उसे बोलते हैं पेटेंट। रजिस्ट्रेशन हो गया क्योंकि वो आविष्कार आपका है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं, थोड़ी सी और बात करते हैं संसाधनों की, उसके बाद हम एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे जो कि आपको रिटर्न में मिलने वाली है। आप अपने परि जो परिवारजन है, फैमिली के जो मेंबर्स हैं, उनसे उन संसाधनों के बारे में जानने की कोशिश कीजिए और उनकी सूची बनाइए जिनका उपयोग आप कर रहे हैं लेकिन पहले ये उपलब्ध नहीं थे। जैसे मोबाइल फ़ोन है ना, पहले उपलब्ध नहीं था, टीवी पहले उपलब्ध नहीं था, मोटर व्हीकल्स की बात की जाए पहले उपलब्ध नहीं थे, जो ई रिक्शा आप देखते हो पहले उपलब्ध नहीं थे। चार पांच के नाम लिख देना बस बहुत रहेगा। सोचिए किस वजह से आप उनका उपयोग कर पा रहे हैं। तो इनका उपयोग किस वजह से कर, कर पा रहे हैं आप? तकनीक के कारण। पहली जो सबसे महत्वपूर्ण कारक है कि तकनीक के कारण आप इनका उपयोग कर पा रहे हैं क्योंकि तकनीकी विकास हुआ है। उसके बाद एक्सरसाइज दी गई है, चलिए एक्सरसाइज को हम सोल्व करेंगे, आपको रिटर्न में मिलेगी सभी एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज में हमारा पहला जो क्वेश्चन दिया गया है, पहला जो हमारा प्रश्न है यह है कि किसी वस्तु के संसाधन के रूप में परिवर्तित होने के लिए किन विशेषताओं का होना आवश्यक है। यानी कोई वस्तु है उसको संसाधन कब कहेंगे? पहली चीज़ तकनीक, तकनीक उपलब्ध होनी चाहिए, क्योंकि तकनीक उपलब्ध होगी तभी उसका उपयोग कर पाएंगे। जैसे कोयले का उदाहरण दिया था कि कोयला पहले काम का नहीं था, तकनीक आई, हमने उससे बिजली पैदा करना सीख लिया, हमने उससे ऊर्जा पैदा करना सीख लिया, तो क्या बन गया? संसाधन बन गया। दूसरा, उपयोगी होना चाहिए। अगर कोई वस्तु हमारे काम की नहीं है, उपयोगी नहीं है, तो वो संसाधन नहीं है। तीसरा, उसका कुछ न कुछ आर्थिक महत्व जरूर होना चाहिए, क्योंकि आर्थिक महत्व या महत्व होना जरूरी है। आर्थिक महत्व है तो और ज़्यादा महत्वपूर्ण संसाधन बन जाता है। उसके बाद सेकंड जो हमारा क्वेश्चन दिया गया ये भी काफ़ी आसान है, इसी से मिलता जुलता है। सेकंड क्वेश्चन हमें दिया गया है कि कोई वस्तु किन घटकों के कारण संसाधनों के रूप में परिवर्तित होती है। आप अपने आसपास के उदाहरण दीजिए। तो पहला समय के कारण, दूसरा तकनीक के कारण। उदाहरण के लिए जंगल में पाए जाने वाली जड़ी बूटी का दवाई के रूप में प्रयोग कंपनी जब कर, कंपनी करती है तो क्या हो गया? संसाधन हो गया। यानी कि समय लिया, तकनीक का उपयोग किया, उस घास फूस को जो पौधा था उसको किस में बदल दिया? दवाई के रूप में। तो यहाँ पर ये एग्जाम्पल आप लिखोगे जो हमारी Worksheet में है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तीसरे प्रश्न की बात करेंगे। तीसरा जो प्रश्न है कि तालिका में जो एक जो तालिका ऊपर दी गई, सबसे ऊपर दी गई है ना टेबल, उसमें आपने जो सूची बनाई है उसे निम्नलिखित आधार पर वर्गीकृत करना है आपको। पहला है वस्तुएं जिन्हें हम प्रकृति से प्राप्त करते हैं, तो उसमें से मिट्टी, लकड़ी, चावल, सूत, पेट्रोल, कच्चा लोहा, ओके, ये सभी प्रकृति से प्राप्त करते हैं। सूत मतलब कपास, ओके, यानी कि कपास से ही सूत बनेगा, तो हम यहाँ पे कपास को मानेंगे जो प्रकृति की देन है। प्रकृति की देन है ना, प्राकृतिक संसाधन है एक तरीके से, हमने नहीं बनाया, हमने सिर्फ पौधा लगाया उसे। उसके बाद है वस्तुएं जिन्हें मनुष्य द्वारा बनाया गया, तो ईंट, बेड, चम्मच, कमीज, ये सभी मानव निर्मित संसाधन कहलाएंगे। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान Worksheet. अगर आपको ये वीडियो, ये एपिसोड अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, साथ ही साथ आप अपना नेम और अपने स्कूल का नाम जरूर मेंशन कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.